नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल Ayurveda Expert पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यूँ तो हमारे आसपास कई दिव्य औषधीय पौधे पाए जाते हैं, लेकिन शायद पहचान और सही जानकारी न होने के कारण हम उनके गुणों से अनजान होते हैं और उनके लाभकारी फ़ायदों से वंचित रह जाते हैं। ऐसी ही एक दिव्य औषध है अश्वगंधा। यह एक रसायन औषधि है जो बच्चों में टॉनिक का काम करती है और बड़े बुजुर्गों को दीर्घायु देती है। इसे सात्विक कफ रसायन भी कहते हैं, जो हमारे नर्वस सिस्टम को मजबूत बनाती है। यह इंद्रिय दुर्बलता या लिंग कमजोरी में भी बहुत फ़ायदेमंद है, जो स्ट्रेस को कम करके मानसिक शांति प्रदान करती है। साथ ही साथ कैंसर में ट्यूमर सेल्स को ख़त्म करती है और कीमोथेरेपी के दुष्प्रभावों को कम करती है। आज मैं आपको इस दिव्य औषध अश्वगंधा की पहचान बताऊंगी और इसे कैसे लगाया जाता है एवं इसकी प्रजातियां भारत में कितनी पाई जाती हैं, इसकी भी जानकारी दूंगी। अश्वगंधा दो शब्दों से मिलकर बना है, अश्व और गंधा, अर्थात जिसकी जड़ों से या कच्चे मूल से अश्व के समान गंध आती है। इसका दूसरा अर्थ भी है जिसके सेवन से अश्व या घोड़े के समान ताकत या यौन शक्ति मिलती है और उत्साह प्राप्त होता है। इसका लैटिन नेम है विदैनिया सोमनीफेरा। सोमनीफेरा का अर्थ है नींद लाने वाला। इसके पर्याय हैं असगंध, वराहकर्णी, घोड़ा आहन, वरदा, बलदा, कुष्ठगंधनी, वाजीगंधा। अंग्रेजी में इसे इंडियन जिनसेंग या Wintercherry कहते हैं। अश्वगंधा का झाड़ीदार छुप होता है और यह छुप एक से पाँच फीट ऊंचा होता है। इसकी शाखाएं पतली होती हैं और उन पर रोए होते हैं। पत्ते दो से चार इंच लंबे, पतले नोक वाले होते हैं। इसके पत्ते दो एक साथ निकलते हैं और अंदर की ओर मुख किए होते हैं। इनका आकार वराह या सुअर के कान के समान होने से अश्वगंधा का पर्याय वराहकर्णी पड़ा। इसके फूल हरे पीले गुच्छों में होते हैं और फूल का आकार घंटी के समान होता है। इसकी शाखाएं एवं फूल पर रोए होते हैं और यह इसकी खास पहचान होती है।
इसके फल गोलाकार होते हैं, छोटी मटर या बेरी के आकार के होते हैं। इन पर रस भरी के समान कवच होता है और यह पकने पर लाल हो जाते हैं। शुरू में यह हरे होते हैं, धीरे-धीरे लाल हो जाते हैं। इसके बीज छोटे, पीले, किडनी के आकार के चिकने और चपटे होते हैं। एक फल से कई सारे बीज निकलते हैं और अश्वगंधा लगाने के लिए बीज को बोया जाता है। इसके मूल या जड़ का औषधि प्रयोग किया जाता है। मूल ऊपर से हल्की भूरी, भीतर से सफ़ेद, अंगुली के समान होती है। कच्चे मूल से अश्व के समान गंध आती है। मूल काफ़ी गहरी अंदर तक होती है। मूल पर पतले सूत जैसे उपमूल होते हैं। जड़ को काफ़ी सावधानी से निकाला जाता है ताकि यह टूट न जाए। इसे गहराई तक खोद कर निकालते हैं। फिर जड़ों को पानी से धोकर सुखाया जाता है। यदि अच्छे जड़ की पहचान करना है तो जड़ जितनी लंबी, सफ़ेद और चमकदार होगी उतनी ही अच्छी होगी। अश्वगंधा को लगाने के लिए इसके बीज को नीम के काढ़े से शोधित कर बारिश के मौसम में अगस्त सितंबर में बोया जाता है और जाड़े में जनवरी तक इसकी फसल निकाल ली जाती है। इसका उत्पादन मध्य प्रदेश और राजस्थान में ज़्यादा होता है। भारत में इसकी दो प्रजातियां पाई जाती हैं। पहली है छोटी असगंध। इसकी झाड़ी छोटी और जड़ बड़ी होती है। यह राजस्थान के नागौर में बहुत अधिक पाई जाती है, इसलिए इसे नागौरी असगंध कहते हैं। इसका औषधीय उपयोग अधिक है। दूसरी होती है बड़ी असगंध। इसकी झाड़ी बड़ी, जड़ें छोटी और पतली होती हैं। इसे देसी असगंध भी कहते हैं। अश्वगंधा टेस्टोस्टेरोन बढ़ाता है, फर्टिलिटी इंक्रीज करता है, स्पर्म क्वालिटी लाता है। अश्वगंधा मूल चूर्ण एक चम्मच खांड के साथ गाय के ताज़े दूध में लेने से फ़ायदा होता है। यह बच्चों में ब्रेन फंक्शन, मेमोरी बढ़ाता है। कुपोषित बच्चों में अश्वगंधा सिद्ध दूध से बहुत फ़ायदा होता है। दोस्तों, अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।